नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. चलिए बढ़ते हैं आज की खास खबर की ओर। क्या ज्योतिरादित्य सिंधिया को bjp में शामिल करने के लिए हुआ था खुफिया ऑपरेशन? मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव बेहद नजदीक हैं और राजनीतिक सरगर्मियां दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। ये वही समय है जब उन राजनीतिक मुद्दों की याद फिर ताजा हो रही है, जिनकी वजह से मध्य प्रदेश में तख्ता पलट की स्थिति पनपी थी। सीएम shivraj singh chouhan ने इन मुद्दों से जुड़े ऐसे कई सवालों का जवाब दिया, जिनके बारे में जानने के लिए जनता उत्सुक है। साल दो हज़ार अठारह में मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव हुए और तीनों ही राज्यों में कांग्रेस की सरकार बनी। हालांकि साल दो हज़ार बीस में कुछ ऐसा हुआ कि मध्य प्रदेश में bjp की सरकार लौट आई। क्या ये bjp का कोई खुफिया ऑपरेशन था, जिसके तहत ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कांग्रेस का हाथ छोड़ दिया और अचानक प्रदेश में तख्ता पलट हो गया? इस पर जवाब देते हुए सीएम shivraj singh chouhan ने कहा कि ऐसा कोई खुफिया ऑपरेशन नहीं हुआ था, ये सब कांग्रेस और आंतरिक मामला था और ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अपनी मर्जी से फैसले लिए, इसलिए ज्योतिरादित्य सिंधिया ने छोड़ी कांग्रेस। shivraj singh chouhan ने कहा, उनकी पार्टी यानी कांग्रेस में झगड़ा हुआ, ज्योतिरादित्य सिंधिया अलग हुए और उनके नेतृत्व में कई नेता पार्टी से अलग हो गए और फिर हमारे साथ आए। ये कांग्रेस का आंतरिक मामला था कि वे लोग अपनी पार्टी नहीं संभाल पाए, इसमें कुछ खुफिया नहीं था। सीएम शिवराज ने आगे कहा, कमलनाथ को जो वादे पूरे करने थे वे नहीं कर रहे थे, सिंधिया को सम्मान नहीं मिल रहा था। उन्होंने तय कर लिया कि ऐसी पार्टी के साथ नहीं रहना है जो वादे पूरे ना कर सके, इसलिए वे पार्टी छोड़कर आ गए। मालूम हो साल दो हज़ार अठारह के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने जीतकर सरकार बनाई थी। साल दो हज़ार बीस में मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार थी और कमलनाथ मुख्यमंत्री थे। इस दौरान ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अपने समर्थक उन्नीस विधायकों के साथ कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था। इसमें तत्कालीन कमलनाथ सरकार के छह मंत्री भी शामिल थे। सिंधिया के इस्तीफे की दो वजह बताई जा रही हैं। पहले तो ये कि वे प्रदेश की राजनीति में अपनी अनदेखी से नाराज थे। ये नाराजगी कांग्रेस की सरकार बनने से पहले से चली आ रही थी, जब उन्हें प्रदेश अध्यक्ष के पद के लिए नहीं चुना गया। वहीं दूसरी ये कि सिंधिया का मानना था कि राज्यसभा चुनावों में कांग्रेस उन्हें अनदेखा कर रही है। खबरों में अब तक लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।